नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel competition preparation पे। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 21 अक्टूबर की लास्ट शिफ्ट के CHSL Tier-1 के पेपर्स की, जिसमें हम करेंगे मैथ्स के 25 क्वेश्चंस। अगर आपको कोई डाउट है या कोई क्वेरी है आपकी तो आप हमें इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं, आईडी यहाँ पे दिख रही होगी। अगर आप अभी तक टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी जा रही है, आप जाकर जुड़ सकते हैं, जहाँ पे पीडीएफ वगैरह या कोई अपडेट होता है ssc की तरफ से तो सबसे पहले आपको वहीं मिलता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, पहले क्वेश्चन पे आते हैं। कहा क्या गया, the pie chart shows the annual car production of six countries A B C D E F. ठीक है, जो ये एनुअल कार प्रोडक्शन है छः कंपनीज का वो दिखाता है, परसेंटेज में दिखाता है। ठीक है, कहा गया total number of cars produced are forty lakhs, यानी 40 लाख टोटल कार प्रोड्यूस होती हैं। तो आपसे कहा गया the number of cars produced by country B is what percent more than produced by country, यानी बी द्वारा प्रोड्यूस कार ई द्वारा प्रोड्यूस कार से कितना प्रतिशत ज़्यादा है। आपको पता है ई द्वारा कितनी परसेंट, बीस परसेंट, और बी द्वारा तीस परसेंट, तो बीस से तीस कितना ज़्यादा है, आप कहेंगे दस, तो कितना परसेंट, फिफ्टी परसेंट। आपका आंसर फिफ्टी परसेंट। देखिएगा इस तरह के प्रश्न कैसे किए जाते हैं। आपको दिया गया in triangle A B C A is equal to ninety degree, this means कि इस एंगल को हमें 90 लेना है। ये ए 90 हो गया, ये बी हो गया, ये सी हो गया। ठीक है, आपसे कहा गया बी एम और सी एन जो है वो दो मीडियन है, ये आपका बी एम हो गया, ये आपका सी एन हो गया। हम मान लेते हैं, देखो अगर ऐसा क्वेश्चन आए तो आपको सीधे सीधे क्या करना है, इसको मान लीजिए छः, इसको मान लीजिए आठ और इसको मान लीजिए दस। ठीक है, अब अगर हम सी एन की बात करें, आपको पता है ये तीन है, ये परपेंडिकुलर है, तो आपके सी एन की लंबाई कितनी हो जाएगी, सी एन की लंबाई हो जाएगी आठ अट्ठा चौंसठ और नौ तिहत्तर, यानी सी एन स्क्वायर बराबर हो जाएगा तिहत्तर। ठीक है, ऐसे बी एम स्क्वायर की अगर हम बात करें तो बी एम स्क्वायर ये कितना हो जाएगा, बी एम स्क्वायर बराबर हो जाएगा B A square plus A M square, यानी छत्तीस प्लस सोलह बावन। ठीक है, और आपसे कहा गया B C square, B C square कितना हो जाएगा, बी सी स्क्वायर बराबर हो जाएगा दस का स्क्वायर सौ। तो आपको यही निकालना था B M square plus C N square, यानी कि बावन प्लस तिहत्तर यानी एक सौ पच्चीस बटे सौ, पच्चीस से काट देंगे चार हो गया, पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, आपका आंसर पाँच बटे चार हो गया। अगर आपको नहीं पता है तो अदरवाइज आपको ये पता होना चाहिए कि B M square plus C N square upon B C square is equal to five by four होता है। डायरेक्ट पता होना चाहिए ये कैसे आता है, क्योंकि आपको पता होगा कि अगर बी एम और सी एन मीडियन है तो फोर टाइम्स ऑफ मीडियन का स्क्वायर यानी four times of B M square plus C N square is equal to five times of B C square, ये होता है। ठीक है, तो यहीं से डायरेक्ट फार्मूले से पूछ लिया गया, जहाँ पे ए समकोण है। कहा गया ट्रायंगल ए बी सी में A B is equal to A C, A को कॉमन लेना है तो ए को सबसे ऊपर ले लो, ये ए हो गया, ये बी हो गया, ये सी हो गया, A B is equal to A C दिया गया। अगर A is twice the sum of other two angles, यानी ए जो है वो इन दोनों एंगल्स का ट्वाइस है, यानी अगर ये थीटा है तो ये भी थीटा होगा, और कहा गया इनके सम का ट्वाइस है यानी कि ये फोर थीटा है।
अब आपको पता है four theta plus theta plus theta यानी कि six theta is equal to one eighty, यानी थीटा इज इक्वल टू कितना हो गया सिक्स थीटा, अगर वन एट्टी है तो थीटा तीस अंश हो गया, और theta is equal to thirty अंश यानी ए की वैल्यू कितनी हो गई फोर थीटा। और हाफ ए पूछा गया यानी कि हाफ ए यानी हाफ इंटू फोर थीटा यानी टू थीटा पूछा गया, थीटा थर्टी है तो टू थीटा कितना हो गया सिक्सटी डिग्री। अगला प्रश्न देखिएगा, कहा गया x plus one by x is equal to root three, आपसे वैल्यू पूछी गई x power eighteen plus x power twelve plus x power six plus one. आपको पता होना चाहिए x plus one by x is equal to root three होता है तो x power six is equal to minus one होता है। क्यों होता है अभी वो भी बता दे रहा हूँ। तो ये कितना हो जाएगा माइनस वन पावर थ्री यानी minus one plus minus one power two यानी कि प्लस वन, और x power six minus one है प्लस वन, ये कट गया यानी आपका आंसर जीरो आ गया। ये कैसे होता है आप देखिए, अगर हम यहाँ से x square plus one upon x square निकालें तो ये कितना हो जाएगा रूट थ्री का स्क्वायर यानी तीन माइनस दो एक हो जाएगा। अब आप एक्स स्क्वायर से गुणा कर दीजिए, it means x power four plus one is equal to x square. अगर हम एक्स स्क्वायर को लेफ्ट हैंड साइड में ट्रांसफर करें तो ये हो जाएगा x power four minus x square plus one is equal to zero. X square plus one से ऊपर मतलब दोनों पक्षों में गुणा कर दो तो एक्स स्क्वायर प्लस वन इधर हो गया, x power four minus x square plus one is equal to zero. आपको दिख रहा होगा कि ये क्या लिखा है, a plus b into a square minus a b plus b square यानी a cube plus b cube यानी एक्स पावर टू का क्यूब यानी x power six plus one is equal to zero, यानी ये लिखा हुआ है x power six is equal to minus one. तो कहाँ से आता है ये भी बता दिया और डायरेक्ट आंसर कैसे निकलेगा ये भी बता दिया। कहा गया A and B can do a work in twelve days, A और बी मिलके बारह दिन में कोई कार्य कर सकते हैं। B and C can do a work in fifteen days और सी प्लस ए कर सकते हैं बीस दिन में। आपसे कहा गया ए बी सी एक साथ कार्य करें तो कितने दिन में करेंगे, ट्वेल्व फिफ्टीन और ट्वेंटी का एलसीएम ले तो ये सिक्सटी हो जाएगा, यानी ये करता है पाँच यूनिट, ये करता है चार यूनिट, ये करता है तीन यूनिट। तीनों को जोड़ देंगे तो यहाँ से हमारा A plus B plus C का दो गुना बराबर आ जाएगा बारह, यानी A plus B plus C छः आ जाएगा। यानी तीनों मिलकर छः यूनिट एक दिन में करते हैं, साठ यूनिट करने में कितने दिन लगेंगे, सिक्सटी डिवाइडेड बाई सिक्स यानी टेन डेज। अगला प्रश्न देखिएगा, कहा गया elimination of theta from x cos theta minus y sine theta is equal to two, x sine theta plus y cos theta is equal to four will give. अब एलिमिनेट करना है थीटा को, तो आप दोनों का स्क्वायर करके सम कर दीजिए, तो यानी x square cos square theta plus x square sine square theta ये हो गया x square plus y square sine square theta y square cos square theta ये हो गया y square minus two x y sine theta plus two x y sine theta खत्म हो गया, दो का स्क्वायर चार, चार का स्क्वायर सोलह, यानी कि चार प्लस सोलह कितना हो गया बीस। हमने स्क्वायर करके ऐड कर देना है, बस काम खत्म हो गया। कहा गया if your dining table with marked price six thousand was told, uh, sold to a customer for five five two zero, then the rate of discount allowed on the marked price of the table. Six thousand का था, फाइव फाइव टू जीरो का पड़ा, यानी कितने की छूट आई फोर एट्टी की। फोर एट्टी सिक्स थाउजेंड का कितना परसेंट है, आप कहेंगे एट परसेंट, यानी कि छः हज़ार का आपको पता है छः रुपये मतलब छः सौ का आठ परसेंट फोर्टी एट होता है, तो छः हज़ार का आठ परसेंट चार सौ अस्सी।
कहा गया average weight of A B C is fifty five kilogram, यानी ए बी सी का एवरेज वेट अगर पचपन है तो ए बी सी का कुल वेट कितना हो जाएगा, तीन गुणे पचपन यानी कि एक सौ पैंसठ। कहा गया सी का जो वेट है वो ए से दस किलोग्राम ज़्यादा है, ठीक है, और पाँच किलोग्राम बी से है, यानी बी से पाँच किलोग्राम ज़्यादा है। तो कहा गया average weight of A B C D is if D is weight is nineteen kilogram more than C, यानी कि डी का जो वेट है वो नाइनटीन किलोग्राम अगर सी से ज़्यादा है तो आपको बताना है ए बी सी डी का एवरेज वेट। अब देखिएगा अगर हम ए को एक्स माने, ए के वेट को एक्स माने तो बी का वेट कितना हो जाएगा एक्स प्लस फाइव और सी का वेट कितना हो जाएगा एक्स प्लस टेन, कितना हो जाएगा एक्स प्लस टेन। डी का यहाँ से कितना हो जाएगा एक्स प्लस ट्वेंटी नाइन। अब सबकी वैल्यू रख दो इसमें, तो यहाँ से हमारा A plus B plus C it means X plus X plus five plus X plus ten is equal to hundred sixty five, it means three X is equal to one fifty यानी x is equal to fifty. अब आपके पास सारे लोगों का ए बी सी डी सबका वेट है, तो ए का वेट कितना है, ए का वेट है एक्स यानी फिफ्टी, बी का वेट है एक्स प्लस फाइव यानी फिफ्टी फाइव, सी का वेट है सिक्सटी और डी का वेट है सेवेंटी नाइन। तो ऐड कर दो तो A plus B plus C plus D plus E, मतलब A plus B plus C plus D कितना हो जाएगा X plus X plus five plus X plus ten plus X plus twenty nine यानी फोर एक्स प्लस कितना हो गया दस पाँच पंद्रह और उन्नीस चौवालीस बटे चार, यही एवरेज हो जाएगा, यानी एक्स प्लस ग्यारह एवरेज हो गया, एक्स की वैल्यू पचास तो पचास में ग्यारह जोड़ेंगे इकसठ एवरेज हो गया। अगला प्रश्न देखिएगा, कहा गया in the given figure O is the centre of a circle of radius 29 centimetre, O T perpendicular to A B, O Q perpendicular to C D and A B and C D are parallel. A B C D आपको दिया गया पैरेलल है। कहा गया if A B is equal to forty, C D is equal to forty two, तो आपसे पी क्यू की लंबाई पूछेगी। देखिएगा ओ अगर सेंटर है, पूरा ए बी चालीस है तो ए पी कितना हो जाएगा बीस, क्योंकि ये परपेंडिकुलर है। सिमिलरली ये इक्कीस हो जाएगा और ये आपको दिया गया उनतीस, रेडियस उनतीस है, अगर रेडियस उनतीस है तो ये बीस हो जाएगा, उनतीस इक्कीस बीस ट्रिपलेट बनाते हैं। सिमिलरली ए ओ भी उनतीस है, ए पी अगर बीस है तो ये कितना हो जाएगा इक्कीस हो जाएगा, यानी पी ओ की लंबाई हो गई इक्कीस, ओ क्यू की लंबाई हो गई बीस, तो आपका टोटल दूरी कितनी हो गई ट्वेंटी वन प्लस ट्वेंटी यानी फोर्टी वन। कहा गया four A plus one by five A is equal to four, तो आपको इसकी वैल्यू निकालनी है। अब अगर इसकी वैल्यू निकालनी है तो हमारे पास होना चाहिए five A plus one upon four A, ठीक है, यानी इसमें हम किससे डिवाइड करें, पहले चार से डिवाइड कर लो तो ये हो जाएगा A plus one by twenty A is equal to one, पाँच से गुणा कर लो तो ये हो जाएगा five A plus one by four A is equal to five. अब इसका स्क्वायर कर दो तो ये आपका हो जाएगा twenty five A square plus one upon sixteen A square plus two A B, यानी कि two times of five A into one upon four A यानी कि five by two is equal to पच्चीस, यानी पच्चीस ए स्क्वायर प्लस सोलह ए स्क्वायर बराबर हो जाएगा पचास बटे दो माइनस पच्चीस बटे पाँच बटे दो यानी कि पैंतालीस बटे दो।
मतलब आपका आंसर हो गया forty five divided by two. कहा गया the profit made by selling an article for eight eight double zero is equal to the amount of loss incurred on selling the same article for seventy two hundred, what will be profit percent if it is was sold on nine six double zero. कहा गया अट्ठासी सौ में किसी वस्तु को बेचने पे उतना ही नुकसान होता है जितना बहत्तर सौ को, सॉरी अट्ठासी सौ में बेचने पे उतना ही फ़ायदा होता है जितना बहत्तर सौ में बेचने पे नुकसान। अगर ऐसा क्वेश्चन दिखे तो सीपी बराबर क्या हो जाएगा, फ़ायदे वाली राशि प्लस नुकसान वाली राशि बटे दो, यानी अट्ठासी सौ प्लस बहत्तर सौ बटे दो, यानी कि आठ हज़ार हो गया सीपी। कास्ट प्राइस हो गया, कॉस्ट प्राइस कितनी होगी आठ हज़ार, बेचा कितने में जा रहा है छियानवे सौ में, यानी फ़ायदा कितने का हो रहा है सिक्सटीन हंड्रेड का, तो प्रॉफिट परसेंट कितना हो जाएगा ट्वेंटी परसेंट। कहा गया the bar graph shows the number of students admitted and passed out per year in college during the years 2010 to 2014। अगर 2010 से लेकर 14 तक जितने एडमिशन होते हैं और जितने पास आउट, एडमिशन वाले हैं ब्लू कलर वाले, ऑरेंज वाले पास आउट, ठीक है। अगर the ratio of number of students admitted in two thousand two thousand twelve, यानी 2012 में जितने लोग एडमिशन लेते हैं वो उनकी संख्या कितनी है आठ, और to the average number of students passed out in the years 2013 and 14, यानी इसका रेशियो निकालना है। 2012 में एडमिशन लेने वाले छात्रों का रेशियो निकालना है किससे, तो 2013 और 14 में पास हुए उसके एवरेज से, तो 13 में पास हुए 10, 14 में पास हुए 10, एवरेज कितना हो गया 10। इसी से आपको अनुपात निकालना है, तो टू फोर ज़ा टू फाइव ज़ा, यानी कि फोर इस टू फाइव आपका रेशियो हो गया। अगले प्रश्न में क्या कहा गया, कहा गया in which of the following years was the pass percentage between eighty and eighty five, यानी किस साल में 80 से 85 परसेंट के लोग बीच के लोग पास हुए। अब देखिएगा अगर यहाँ पे बात करें तो छः लोग एडमिशन लेते हैं, चार लोग पास होते हैं, यानी सत्तर परसेंट भी नहीं हुए। अगर हम बात करें दूसरे वाले में तो दस लोग एडमिशन लेते हैं, छः लोग पास होते हैं, यानी सिक्सटी परसेंट, तो ये भी नहीं, ये भी नहीं। अगर हम यहाँ पे बात करें तो आठ लोग एडमिशन लेते हैं, छः लोग पास होते हैं, यानी कि अस्सी परसेंट नहीं हुआ। अगर हम यहाँ पे बात करें चौदह लोग एडमिशन लेते हैं, दस लोग पास होते हैं, यानी कि चौदह सत्ते अट्ठानवे, ये भी नहीं हुआ। और अगर हम यहाँ पे बात करें तो बारह लोग एडमिशन लेते हैं, दस लोग पास होते हैं, यानी कि यहाँ पे अस्सी परसेंट से ज़्यादा, अरे दस बटे बारह कितना परसेंट हुआ, यानी कि पाँच बटे छः, यानी कि आपका लगभग तिरासी परसेंट, तिरासी दशमलव तीन तीन परसेंट लोग। यही पूछा गया था कि किस साल में पास परसेंटेज जो है वो अस्सी से पचासी के बीच है, तो आपका आंसर दो हज़ार चौदह हो गया। सिंप्लीफाई करना है। अब देखिए सिंप्लीफाई में सबसे पहले बोर्ड मास मतलब ब्रैकेट, ब्रैकेट में क्या आएगा सेवेंटी एट डिवाइडेड बाई तीन तीन नौ एक दस, यानी कि अठहत्तर बटे दस गुणे तीन, ये तो हो जाएगा, यानी अठहत्तर आप कह सकते हैं सीधे उनतालीस बटे पाँच गुणे तीन, यही आ रहा है। उनतालीस यहाँ कितना हो जाएगा एक सौ सत्रह बटे पाँच, ठीक है। अच्छा अब इसको सॉल्व करिए तो पंद्रह में पंद्रह से डिवाइड करेंगे एक, यानी एक प्लस सात में अगर हम चौदह से डिवाइड करेंगे, एक बटे चौदह से डिवाइड करेंगे तो अट्ठानवे और माइनस एक सौ सत्रह बटे पाँच, यानी कि एक प्लस अट्ठानवे निन्यानवे माइनस एक सौ सत्रह बटे पाँच, यानी निन्यानवे माइनस एक सौ सत्रह बटे पाँच, तो ये आपका कितना हो जाएगा, ये निन्यानवे पंचे कितना हो जाएगा, चार सौ पंचानवे, चार सौ पंचानवे में से एक सौ सत्रह घटेगा तो आपका हो जाएगा तीन सौ अट्ठासी, तीन सौ अट्ठासी बटे पाँच। और तीन सौ अट्ठासी बटे पाँच को हम क्या लिख सकते हैं, पचहत्तर सही तीन बटे पाँच, यानी इतने की वैल्यू आ गई पचहत्तर सही तीन बटे पाँच। और इसी से इसमें डिवाइड करना था तो पचहत्तर सही तीन बटे पाँच में पचहत्तर तीन बटे पाँच से डिवाइड करेंगे, आंसर एक। कहा गया ये chord ten centimetre long is drawn in a circle of diameter twenty six centimetre, the perpendicular distance of the chord from the centre is. Chord की लंबाई दी गई टेन सेंटीमीटर, इट मीन्स ये सेंटर से डिस्टेंस कितनी दी गई है फाइव सेंटीमीटर, तो इसके हाफ की लंबाई हो जाएगी अगर ये परपेंडिकुलर ड्रा करें। और डायमीटर अगर ट्वेंटी सिक्स दिया गया यानी रेडियस थर्टीन दिया गया। आपसे सेंटर से दूरी पूछी गई थी, आपको पता है ये थर्टीन है फाइव है, तो ये कितना हो जाएगा ट्वेल्व। क्यों? क्योंकि आपको पता है परपेंडिकुलर है पाइथागोरस से, यही आपसे दूरी पूछी गई थी। पूछा गया two power eighteen minus one किससे डिविजिबल होगा। अब देखिएगा two power eighteen minus one always divisible किससे होगा। देखिए two power eighteen minus one को हम क्या लिख सकते हैं, two power nine plus one into two power nine minus one, ठीक है। अब आप देखिएगा अगर हम इसको लिखें तो ये लिख सकते हैं टू पावर थ्री का होल क्यूब माइनस वन का होल क्यूब, इसको हम लिख सकते हैं, ठीक है। और आपको पता होगा टू पावर ए टू मतलब टू क्यूब को अगर हम एक्स माने और इसको हम माने ए, तो x cube minus a cube always divisible होता है एक्स माइनस ए से, क्योंकि x power n minus a power n always divisible होता है एक्स माइनस ए से अगर एन ऑड हो। आपको एन दिख रहा है यहाँ पे तीन जो कि ऑड है, यानी ये एक्स माइनस वन से डिविजिबल होगा, यानी दो के पावर तीन माइनस एक यानी कि आठ में से एक सात से ऑलवेज डिविजिबल होगा। आपका आंसर हो गया सात। कहा गया a plus one by a plus two is equal to zero, अगर ऐसा कुछ दिया जाए तो ए बराबर क्या हो जाता है माइनस वन। अब ए बराबर माइनस वन हो गया तो माइनस वन पावर फिफ्टीन यानी minus one minus one upon minus one power सौ यानी वन, ये हो गया माइनस वन माइनस वन यानी आपकी वैल्यू हो गई माइनस टू, ठीक है। कहा गया ये शॉपकीपर है certain number of apples of which ten percent are found to be rotten, यानी कि अगर दस एक्स थे तो रॉटन कितने हो गए यानी सड़े कितने हो गए एक्स। कहा गया he sells eighty five percent of the remaining goods apples and still has four zero five good apples. कहा गया जो बचे एप्पल्स थे, ठीक है, यानी कि बचे कितने, दस एक्स में से एक्स तो सड़ गए, यानी कि फ्रेश कितने बचे नौ एक्स। और कहा गया नौ एक्स का पचासी परसेंट बेच देता है, यानी नौ एक्स का अगर पचासी परसेंट बेच देता है यानी इसका पंद्रह परसेंट अभी भी उसके पास है, यानी इसका तीन बटे बीस अभी भी उसके पास है। और ये जो तीन बटे बीस इसका बच रहा है ये आपको दिया गया चार सौ पाँच है। तो आपसे कहा गया इसके पास ओरिजिनली कितने यानी टेन एक्स की वैल्यू निकालनी है। आप नौ से काटेंगे नौ चौको छत्तीस, नौ पच्चीस पैंतालीस, तीन से कटेगा ये आपका पंद्रह हो जाएगा, यानी एक्स बराबर पंद्रह गुणे बीस यानी एक्स बराबर तीन सौ। अब एक्स बराबर तीन सौ आ गया तो ओरिजिनली उसके पास कितने एप्पल्स थे टेन एक्स यानी कि तीन हज़ार एप्पल्स थे, ठीक।
कहा गया if the total simple interest, if the total simple interest on a sum of 1400 for 4 years at the rate of X percent per annum and on the same sum for 2 years at the same rate is 672, तो आपसे x की वैल्यू पूछी गई। कहा गया 1400 रुपये 4 साल के लिए x परसेंट की दर पे, आपको पता होगा 1400 पे x परसेंट की दर से एक साल का ब्याज चौदह एक्स, तो 4 साल का छप्पन एक्स हो जाएगा, साधारण ब्याज की बात हो रही है। प्लस क्योंकि on the same sum for 2 years at the same rate, अच्छा सेम सम पे 2 इयर्स के लिए सेम रेट पे, अब 1400 पे आपको पता है एक साल के लिए आर परसेंट पे चौदह आर मिलता था, तो 2 साल के लिए अट्ठाईस आर, यानी ट्वेंटी सॉरी ट्वेंटी एट एक्स, क्योंकि आर बराबर एक्स दिया गया, रेट कितना है एक्स परसेंट, ये आपको दिया गया 672, यानी आपको हो गया छः आठ चौदह, पाँच दो सात एक आठ, चौरासी एक्स बराबर छः सौ बहत्तर, आठ टाइम्स जाएगा, यानी एक्स की वैल्यू आ गई 8, ठीक है, आठ चौको बत्तीस, आठ अठारह चौंसठ, तीन सड़सठ। कहा गया अगर alpha plus beta is equal to ninety degree हो, अल्फा बराबर टू बीटा हो। अब देखो अल्फा बराबर टू बीटा यानी two beta plus beta, three beta is equal to ninety यानी बीटा थर्टी हो गया, बीटा थर्टी हो गया तो अल्फा कितना हो गया सिक्सटी हो गया। अब वैल्यू पुट कर दीजिए तो कॉस स्क्वायर अल्फा यानी कॉस स्क्वायर सिक्सटी यानी one by four plus sine square beta यानी कि साइन स्क्वायर थर्टी यानी कि one by four, one by four plus one by four, one by two. कहा गया if forty five percent of the cars number sorry if forty five percent of the cars number of produced by these 6 countries are diesel cars and rest are petrol cars, then how many petrol cars were produced? कहा गया जितनी कार प्रोड्यूस होती है उसका 45% जो है वो डीजल कार है। तो आपसे पूछा गया पेट्रोल कितनी है, आपको पता है 55% टोटल का, अगर 45% डीजल है तो 55% क्या हो जाएंगे पेट्रोल का, यानी कि 40 लाख का 45% यानी 40 लाख गुणे नौ बटे बीस, ठीक है, तो ग्यारह बटे बीस, क्योंकि 55% निकालना है ना, ग्यारह बटे बीस यानी 20 से कटेगा ये 2, यानी 2 लाख गुणे ग्यारह यानी बीस, बाईस लाख, बाईस लाख कार्स होंगे, ठीक है, जो कै-, कैसी होंगी पेट्रोल होंगे। कहा गया लेंथ और पेरीमीटर का किसी रेक्टेंगल के लिए जो रेशियो है, यानी लेंथ और पेरीमीटर यानी 2 times of L plus B, ये बराबर दिया गया दो अनुपात सात, ठीक है। तो कहा गया what is the ratio of length and width of the rectangle. अब आपको पता है L by two into L plus B बराबर दो बटे सात, यानी सात एल बराबर चार एल प्लस चार बी, यानी कि seven L is equal to four L plus four B, यानी हम कह सकते हैं three L is equal to four B, या हम कह सकते हैं L by B is equal to four by three, या हम कह सकते हैं L ratio B is equal to four ratio three. कहा गया eight pen and three pencil, eight pen यानी एट कलम प्लस थ्री पेंसिल कॉस्ट करती हैं जितना 3 पेन यानी 3 कलम और 9 पेंसिल कॉस्ट करती हैं, यानी हम कह सकते हैं 5 कलम्स बराबर 6 पेंसिल, ये मतलब कॉस्ट हो गया। तो कह what is the ratio of 1 pen to cost of 1 pencil, यानी आपसे कलम बटे पेंसिल का रेशियो पूछा गया तो आप कहेंगे छः बटे पाँच हो जाएगा, ठीक है।
आपसे कहा गया if sec theta plus tan theta is equal to two plus root five, theta acute angle है, तो आपसे साइन थीटा की वैल्यू पूछेगी। आपको पता है sec theta plus tan theta अगर टू प्लस रूट फाइव है तो sec theta minus tan theta कितना हो जाएगा? अगर sec theta plus tan theta के होता है तो sec theta minus tan theta one upon के, यानी one upon root five plus two, root five minus two से ऊपर नीचे गुणा कर देंगे तो रूट फाइव माइनस टू ही बचेगा। अब दोनों को जोड़ दीजिए तो ये हो गया two sec theta is equal to two root five, यही तो हो रहा है, यानी sec theta is equal to हो गया रूट फाइव। अगर सेक थीटा रूट फाइव हो गया तो कॉस थीटा कितना हो गया वन अपॉन रूट फाइव, और cos theta one upon root five हो गया तो साइन थीटा कितना हो जाएगा अंडर रूट में one minus cos square theta यानी वन बाई फाइव, ये आपका हो जाएगा one minus one by five यानी फोर बाई फाइव यानी टू बाई रूट फाइव। अब रूट फाइव से ऊपर नीचे गुणा यानी two root five upon root five into root five five. कहा गया ये man is walking at a speed of 12 kilometre per hour, after every kilometre he takes rest for three minutes, how much time will he take to cover a distance of six kilometre. आपसे कहा गया 12 किलोमीटर प्रति घंटे वो चलता है, हर किलोमीटर बाद वो तीन मिनट का ब्रेक लेता है। आपको पता है 12 किलोमीटर अगर वो चलता है एक घंटे में तो हमें एक किलोमीटर चलने में कितना घंटे लगेंगे? एक घंटे में 12 किलोमीटर, तो एक किलोमीटर चलने में पाँच मिनट, ठीक है। लेकिन फाइव मिनट के बाद वो आराम कितने मिनट का करता है? तीन मिनट का, यानी एक किलोमीटर चलने में बेसिकली उसे आठ मिनट लगते हैं। तो अगर मैं बात करूँ पाँच किलोमीटर चलने में कितना मिनट लगेगा, तो पाँच किलोमीटर चलने में, एक किलोमीटर चलने में आठ मिनट, पाँच किलोमीटर चालीस मिनट, चालीस मिनट। अब पाँच किलोमीटर चल चुका और रेस्ट कर चुका, अब इसके बाद उसे कितना चलना है? एक किलोमीटर। अब एक किलोमीटर और जाएगा कितने मिनट में? पाँच मिनट में, यानी कि टोटल कितना हो गया चालीस प्लस पाँच पैंतालीस मिनट। अब वो छः किलोमीटर पहुंच चुका, मान लो यहाँ से यहाँ तक जाना था, वो यहाँ से यहाँ तक पहुंच गया, उसके बाद रेस्ट करे, मार्केट घूमे, जो भी करे वो कर सकता है। हमें रेस्ट केवल एक बार कम का ही जोड़ना पड़ेगा, ठीक है। तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो गया थर्ड। तो आई होप आपको सारे क्वेश्चन समझ आए होंगे। अगर समझ आए वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, अगर चैनल पर नए होना सब्सक्राइब करना। और इसी के साथ शायद सी एच एस एल के सभी शिफ्ट कंप्लीट हुए, शायद छब्बीस अक्टूबर बच रहा है, वो भी जैसे पेपर मिलेगा मैं करवा दूंगा। Bye bye, take care, all the best for you all going exams. Vande Mataram, जय हिंद।